दोस्तों चीटी दुनिया के सबसे छोटी प्रजातियों में से एक हैं ये ऐसे जीव हैं जो अगर उचाई से नीचे गिर जाएं तो भी ये वापस उपर चड़ना नहीं भूलते आपको बता दूँ कि संसार में चीटियों की लगभग 15,000 से भी जाधा प्रजातियां पाई जाती हैं ये चीटियां हमेशा एक लाइन में चलती है और अपने पीछे एक तरल पदार्थ छोड़ती है ताकि पीछे वाली चीटी उसके पीछे चलती रहे लेकिन क्या आपको प अब ही का बहुत प्यार मिला और अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों इस प्रक्रिया में सबसे पहले नर और मादा का मिलन होता है जैसा कि आप देख सकते हैं और इनका ये मिलन लगभग 10 मिनाट तक चलता है और जैसा इनके मिलन की प्रक्रिया समाप्थ हो जाती है उसके कुछ दिनों बाद ही मादा चीटी अंडे देने की अवस्था में आ जाती है जिसके लिए इसे एक कॉलोनी की जरूरत होती है और फिर ये कॉलोनी की तलाश में निकल जाती है और जैसा ही मादा को चीटीओं की कॉलोनी मिल जाती है उसके बाद ये अंडे देने के लिए एक सुरक्षित जगा की खोच करती है और जैसा ही इसे सुरक्षित जगा मिल जाती है उसके बाद ये अंडे देना शुरू करती है जैसा कि आप देख सकते हैं कि कितने शांदार तरीके से ये मादा अंडे दे रही है अगर बात करें के अंडों की तो ये छोटे पारदशी सफेद और चिपचिपए होते हैं और ये साइज में एक एमेम तक होते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि ये चीपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिप आप देख सकते हैं ये लारवा सफेद और पारदशी होते हैं लेकिन इनके पास आंख और पैर नहीं होते तो जैसा ही ये अंडे लारवा में बदल जाते हैं उसके बाद ये वरकस चीटियां इने भोजन खिलाती हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये चीटियां और ये लगबग दो हफ्तों तक अपने लार्वा वाले जीवन पर ही बने रहते हैं। और जैसे ही इनके लार्वा वाले जीवन का समय पूरा हो जाता है। उसके बाद ये प्यूपा बनाना शुरू करते हैं। जिसके लिए ये अपने शरीर से चिपचिपा पदार्थ निकालते हैं। जो हवा के संपर्क में आते ही धोस हो जाता है। जिसे कोकून भी कहा जाता है। ये कोकून सफेद या भूरे रंके हो सकते हैं। और फिर एक हफता भी जाने के बाद इस कोकून के अंदर एक वैस्क चिपची का विकास शुरूख हो जाता है। और इस समय इसके शरीर के विविन भाग जैसे आंक, पंग, एंटीना और पैरो का विकास भी शुरूख हो जाता है। दोस्तो इस प्यूपा को उचित विकास के लिए इस्थिर तापमान की जरूरत होती है, ताकि अंदर पल रही चीटी को कोई भी परेशानी ना हो। और लगबग 30 दिनों के बाद वो समय आही जाता है, जब चीटी पूरी तरह से वैस्क होकर प्यूपा से बाहर निकलती है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि कैसे ये वरकस चीटियां प्यूपा को काट कर अंदर पूर्ण रूप से विक्सित चीटी को बाहर निकालती है। और इस तरह इस चीटी की जन्मे प्रक्रिया समाप्थ होती है। जब ये चीटी पहली बार कोकून से बाहर आती है, तो इसका शरीर कमजोर और रंग हलका होता है, जो कुछ समय बाद मजबूत और गाड़ा हो जाता है। साथ ही इनके पास दो आखे भी होती है, लेकिन हम सब जानते हैं कि चीटियां देख नहीं सकती, बलकि वो अपने सिर पर मौझूद एंटिनस के मदद से अपने संचार के सारे काम कर लेती है। साथ ही इन चीटियों के पास छे पैर होते हैं, जो पूरी तरह से विक्सित हो चुके होते हैं, और एक चीज जो इने सबसे घातक बनाती है, और वो है इनके शक्तिशाली जबडे, जो किसी को भी चोट पहुचाने के लिए काफी है। अगर बात करें के जीवनकाल की, तो इन वरकस चीटियों का जीवनकाल ज़्यादा समय तक नहीं होता, बलकि इन सबकी मूखिया, रानी चीटि का जीवनकाल, टीस वर्षों का होता है, जो सबसे ज़्यादा होता है। नहीं वीडियो या फिर डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक को चेक कीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, सब तक के लिए, बाई!